लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले एक जाम सेंटर पर ब्लूटूट से नकल करने के मामले में पांच परिक्षार्थियों को पुलिस ने रविवार को अरेस्ट कर लिया इन में से एक का एक जाम सेंटर गांधी नगर डियेवी था चेकिंग के दोरान पुलिस की नजर एक लड़के की कान पर गई तो कुछ संदिग्ध लगा ठीक से जाच की गई तो ब्लूटूट सामने आ गया जारखंड करमचारी चयन आयोग द्वारा इंडिया रिजर्व बटालियन नियुक्ती परीक्षा के दोरान यह मामला सामने आया बाकी चार मुन्नना भाई रांची के अन्ये सेंटर से पकड़े गए राज्ये के 385 सेंटर्स पर यह परीक्षा हुई वही रांची के 66 केंद्रों पर परीक्षा आयोजद की गई थी डी एवी गांधी नगर एग जाम सेंटर पर एक परीक्षार्थी हाई टेक नकल करते हुए धराया इस परीक्षार्थी ने इनर्क के अंदर मुबाईल को विभिन पार्ट में विभगत कर रखा हुए था कान में ब्लूटोथ के माद्यम से नकल की तैयारी में था संदेहास्पत गतिवधी के कारण इसे पकड़ा गया सेंटर सुपरिंटेंडेंट की सूचना पर पुलिस ने उसे गिरफतार कर लिया है गोंदा थाने में परीक्षार्थी से पूछताच चल रही है बताते चले की पिछले सप्ता हुई इसी परीक्षा में नकल करने कराने के आरोप में 17 लोगों को पुलिस ने गिरफ्तार किया था पुलिस इस लड़के को भी उसी गिरोव में शामिल देख रही है जो पिछले रविवार पकड में आये थे पुलिस के अनुसार, इंडियन रिजर्व बटालियन की परीक्षा में नकल के लिए एक बड़ा नेटवर्क काम कर रहा है यह हाई टेक गिरोचार ग्रूप में ब्धटा होता है इनके जिमें क्वेश्चन पेपर का फोटो खींचने प्रशनों को हल करने और फिर परीक्षा होल में बैठे परीक्षार्थियों तक कि इलेक्ट्रोनिक डिवाइस और माइक्रोफोन के जरिये सॉल्व क्वेश्चन पहुचाना होता है पिछले रविवार अरेस्ट इसने ट्वर्क का मास्टर माइंड अनूप कुमार हाई टेक चोरी कराने के लिए क्यांडिडेट्स को डिवाइस उपलब्द कराता था डिवाइस कैसे और कहा लगाना है इसकी पूरी सेटिंग भी वही करता था